जो भी आपको मंत्र दिया जाए केवल उसी का जाप करना है। ऐसा सोच के नहीं कि और चलो दो चार मंत्र दूसरे जप लेते हैं, ऐसा कृपा ना करना है ना। जो मंत्र दिया जाए वो आपके अनुकूल होगा, आपकी प्रकृति के अनुकूल होगा, इसलिए सिर्फ उसी को करना है। आपको लग रहा है मेरे पास समय बहुत है, तो एक माला की जगह पांच माला कर लो, दस बार दस माला कर लो। अभी जो अंग्रेज लोग गए, जो आए थे यहाँ यूरोप, वो इक्कीस इक्कीस माला कर रहे हैं जब, और उनको ऐसे ऐसे अनुभव हो रहे हैं जिसको लिख लिख के भेजते हैं। राजीव जी को लिख के भेजते हैं, राजीव जी हमें भेजते हैं। हमारी फोन से किसी की बात हो नहीं पाती, इसलिए हमको भेजना व्यर्थ है। हम तो सामने मिलते हैं डायरेक्ट, क्या नकली चीज से मिलो बीच में। तो सबको बड़ा आनंद आ रहा है वहाँ। ऐसे ही जब ध्यान की विधियाँ आप सीखेंगे आपको भी बहुत आनंद आएगा। अभी केवल मंत्र दीक्षा में मतलब कितना, जितना दरबार बताए सिर्फ उतना उतना ही करना है। और ये करते हुए आपको भावना करनी है कि मैं और मेरा पूरा परिवार सुखी और समृद्ध बना रहे, यही कामना है। मैं बार बार कहता हूं आप सबसे कि हमारे परिवार से बड़ा कोई हितैषी हमारा संसार में नहीं है। आपका जो परिवार है ना, परिवार का जो सदस्य आपको गाली बक रहा होगा, उससे बड़ा हितैषी कोई नहीं आपका। अगर कोई आपका बुरा चाहने वाला समाज में आपके साथ बदतमीजी कर रहा होगा, तो घर में आपको गाली देने वाला आपका भाई ना, उससे आके लड़ जाएगा, क्योंकि उसके अंदर भाई है आपका। घर में भले आपसे लड़ेगा, बाहर दूसरे से लड़ जाएगा, आपको बचाएगा। आप खुद बचाओगे भाई को अगर पिट रहा होगा, भले घर में दुश्मनी आपकी हो, मान रखिए। तो परिवार से बड़ा हितैषी आपका, आपका मित्र संसार में दूसरा कोई नहीं। इसलिए जो भी काम करें अपने परिवार को केंद्र में रख के करें। कुछ भी करें, कुछ भी सोचें, एक बार अपने परिवार की याद जरूर करें। अच्छा करें या बुरा भी करने जा रहे हैं, लग रहा है कि इसी में भला है हमारा, अपने परिवार को एक बार जरूर ध्यान करें कि इसका प्रभाव, मेरे इस कार्य का प्रभाव मेरे प्यारे से परिवार पे क्या पड़ने वाला है। इसलिए अपने परिवार का ध्यान एक बार जरूर करना है।
जब परिवार का आप ध्यान करते हो तो आपकी दृष्टि बदल जाती है। जब आप अपने को अकेला मान के करते हो कोई काम, आपकी दृष्टि अलग रहती है। लेकिन जहां आपके दिमाग में आता है कि मेरा परिवार, हम ऐसा करेंगे तो परिवार, हम फंस जाएंगे तो परिवार हमारा क्या करेगा, आपके हाथ पैर कांप जाते हैं, आप कहते तो नहीं करेंगे हम गलत काम। तो परिवार को जब आप केंद्र में रखते हैं तो आपको रास्ता भी सही सही दिखता है। तो दरबार से जो भी आपको दीक्षा मिलेगी बाबा की ओर से, आपकी दीक्षा के बाद बाबा आपके सदगुरुदेव हैं, सदगुरु हैं आपके, जो उनके डी एन ए के ऊर्जा पथ में आप सीधे सीधे जुड़ेंगे और सदा सदा जुड़े रहेंगे।
जय राधा रमण हरि ओम।